नमस्कार दोस्तों, मैं आशु आपका स्वागत करता हूं हमारे YouTube channel digital study point में। तो दोस्तों, हम अपनी आज के इस वीडियो में दोस्तों mcq को डिस्कस करेंगे, जो कि दोस्तों laxmikant की बुक से है, जो कि यूपीएससी और एसएससी और अदर एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। दोस्तों यदि आपको वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को Subscribe करना ना भूलें और दोस्तों बेल आइकन को प्रेस करें सभी वीडियो के नोटिफिकेशन को सबसे पहले पाने के लिए। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों।
तो आज का पहला क्वेश्चन है आज।
पहला क्वेश्चन है, हम संविधान में भारतीय लोकतंत्र के मूल्यों को कहाँ देख सकते हैं? दोस्तों हमें बताना है कि हम संविधान में भारतीय लोकतंत्र के जो मूल्य हैं उनको कहाँ देख सकते हैं। दोस्तों उसको हम देख सकते हैं प्रियम्बल में, अर्थात जो प्रस्तावना है दोस्तों उसमें हम जो लोकतंत्र के मूल्यों को देख सकते हैं। दोस्तों इसमें जो वर्ड दिए गए हैं सोवरेन, सोशलिटी, दोस्तों इस प्रकार से जितनी भी फैटर्निटी, दोस्तों यह हमारी जो हमारे इंडिया के जो लोगों के लिए दोस्तों जो हम सबसे पहले जो हम भारत के लोग हमने दोस्तों अपने जो प्रस्तावना है संविधान है हमने अपने आप को दिया है। तो दोस्तों इसमें जो प्रस्तावना है उसमें भारतीय लोकतंत्र के मूल्यों को देखा जा सकता है और कहाँ। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, आत्मा के रूप में किसे वर्णित किया गया है? दोस्तों जो भीमराव अंबेडकर जी थे उन्होंने तो संविधान की आत्मा जो heart of soul of constitution है दोस्तों वह किसे कहा था? हृदय दोस्तों उसे कहा था आर्टिकल नंबर 32 को। आर्टिकल नंबर 32 जो दोस्तों सुप्रीम कोर्ट की रेमेडीज से रिलेटेड है। और दोस्तों जो संविधान की आत्मा है वह किसे भी कहा जाता है? प्रस्तावना को, अर्थात डी इसका सही आंसर है। दोस्तों इस वीडियो में हमने जो प्रियम्बल है अर्थात प्रस्तावना है दोस्तों प्रस्तावना से बनने वाले पूरे क्वेश्चंस को डिस्कस किया है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। थर्ड क्वेश्चन है, संविधान की प्रस्तावना में भारत के लिए निम्नलिखित में से कौन सा रूप वर्णित है? दोस्तों बताना कि संविधान की प्रस्तावना में कौन से वर्ड मतलब हैं। तो दोस्तों आप सोवरेन, डेमोक्रेटिक और रिपब्लिक अर्थात संप्रभु, लोकतंत्र और गणराज्य दोस्तों यह हैं। दोस्तों आपको लेकिन इनमें से एक को चॉइस करना है कि कौन सा रिलेवेंट आंसर होगा। सेकंड है एक सोशलिस्ट, डेमोक्रेटिक और गणराज्य। फोर्थ है socialist, sovereign, secular, democratic, republic और दोस्तों फिफ्थ फोर्थ है एक गणराज्य। तो दोस्तों इसमें सबसे अच्छा आंसर कौन सा होगा? सी, क्योंकि दोस्तों इसमें चारों शब्द दिए गए, सामाजिक, धर्मनिरपेक्ष और लोकतंत्र, एक संप्रभु। दोस्तों यह तीनों चारों शब्द हैं, जबकि इसमें दोस्तों यह भी आंसर सही होता यदि दोस्तों इस यह आंसर नहीं होता, परंतु इसमें दोस्तों चार शब्द दिए हैं, इनमें तीन शब्द, तो दोस्तों यह चारों प्रस्तावना में मौजूद हैं, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? सी इसका सही आंसर होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में निम्नलिखित में से किस शब्द का प्रयोग नहीं किया गया है? दोस्तों मैं बताना कि जो संविधान की प्रस्तावना है उसमें किस शब्द का प्रयोग नहीं किया गया है। दोस्तों संप्रभु लोकतंत्र गणराज्य, बिल्कुल दोस्तों इसका किया गया है, सोशलिस्ट का भी किया गया है और सेक्युलर अर्थात धर्मनिरपेक्ष का भी किया गया है। तो दोस्तों इसका आंसर क्या होगा? डी इसका सही आंसर होगा, अर्थात जो संघीय है, जो फेडरल है दोस्तों इसका कहीं पर भी संविधान की प्रस्तावना में इसका वर्णन नहीं है, अर्थात डी इसका सही आंसर होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोकप्रिय संप्रभुता क्या है? दोस्तों बताना है कि जो पॉपुलर सोवरेनिटी है वह क्या है। दोस्तों यह कहलाती है लोगों के प्रतिनिधित्व का वर्चस्व, अर्थात बी बी इसका सही आंसर होगा। दोस्तों जो लोगों के प्रतिनिधित्व करने का जो वर्चस्व होता है वह लोकप्रिय संप्रभुता कहलाता है, अर्थात बी इसका सही आंसर होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहला देश जिसने अपने लिखित संविधान के लिए प्रस्तावना को अपनाया वह दोस्तों कौन सा है? दोस्तों जो लिखित संविधान के लिए जो प्रस्तावना के को अपनाने वाला जो पहला देश है वह कौन सा है दोस्तों? यूएसए है, अर्थात United United State of America, अर्थात ए इसका सही आंसर होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। इसके बाद दोस्तों इंडिया भी अपना चुकी है और जो हम ब्रिटेन है वह उसके पास दोस्तों लिखित संविधान नहीं है, और जो हमारा संविधान है वह सबसे बड़ा लिखित संविधान है और दोस्तों लचीला और कठोर दोनों प्रकार का हमारा संविधान है। चलिए आगे बढ़ते हैं next question. Question number seventh है, संविधान की प्रस्तावना में कितनी बार संशोधन किया गया है? दोस्तों हमें बताना है कि अब तक संविधान की प्रस्तावना में कितनी बार संशोधन किया जा चुका है। दोस्तों केवल और केवल एक बार संविधान की प्रस्तावना में संशोधन हुआ है, अर्थात सी इसका सही आंसर होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं next question. Question number eight है, किस संशोधन अधिनियम ने भारतीय संविधान की प्रस्तावना में परिवर्तन की शुरुआत की? दोस्तों हमें बताना है कि जो भारतीय संविधान की प्रस्तावना में परिवर्तन की शुरुआत किस संशोधन से हुआ था? तो दोस्तों जो बयालीसवां संविधान संशोधन 1976 का है, अर्थात सी दोस्तों इसका आंसर होगा। जो बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर है दोस्तों, इसमें तीन शब्द जोड़े गए थे दोस्तों, सोवरेन, सोशलिटी और दोस्तों जो <clears throat> एकता अर्थात अखंडता है, फ्रेटर्निटी, दोस्तों इसको जोड़ा गया था। तो इस संविधान संशोधन कब से हुआ था दोस्तों? यह यह बयालीसवां संविधान संशोधन जो कि उन्नीस सौ छिहत्तर में हुआ था। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। इस देखिए आपको यह पूछ लिया गया कि सोशलिस्ट, सेकुलर और unity and integrity of the nation अर्थात अखंडता भारत की, दोस्तों यह किस संविधान संशोधन से जोड़ा गया? यह दोस्तों हमने अब भी डिस्कस किया कि जो बयालीसवां संविधान संशोधन है उसके तहत जोड़ा गया था। और यह कब हुआ था दोस्तों बयालीसवां संविधान संशोधन? यह दोस्तों हुआ था उन्नीस सौ छिहत्तर में। चलिए आगे बढ़ते हैं next question. Question number tenth है, संविधान के अधिनियम के समय प्रस्तावना में निम्नलिखित में से कौन सा आदर्श शामिल नहीं था? दोस्तों हमें बताना है कि संविधान के अधिनियम के समय दोस्तों जब संविधान बना था उस समय प्रस्तावना में निम्नलिखित में से कौन सा आदर्श अर्थात कौन सा वाक्य शामिल नहीं था? तो दोस्तों कौन सा नहीं था? समाजवाद नहीं था, क्योंकि दोस्तों स्वतंत्रता, समानता और न्याय दोस्तों यह तो थे, लेकिन जो सोशलिस्ट, सेक्युलर और जो इंटीग्रिटी है यह दोस्तों तीनों शब्द कब बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के तहत जोड़े गए थे, इसलिए दोस्तों इसका आंसर क्या होगा? सी इसका सही आंसर होगा। ग्यारहवां क्वेश्चन है, संविधान की प्रस्तावना में निम्नलिखित में से किसका उल्लेख नहीं है? दोस्तों बताना कि संविधान की प्रस्तावना में निम्नलिखित में से किसका उल्लेख नहीं है। दोस्तों किसका उल्लेख नहीं है? वयस्क मताधिकार का उल्लेख नहीं है, अर्थात डी इसका सही आंसर होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान के निर्माताओं के दर्शनशास्त्र और मूल्यों के परिलक्षित होता है। दोस्तों बताना कि संविधान के जो निर्माता थे उसके दर्शनशास्त्र, मेकर ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन थे दोस्तों, उसके philosophy and the value of the maker of constitution किसमें निहित है? तो दोस्तों परिलक्षित है प्रस्तावना में, अर्थात सी इसका सही आंसर होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। दोस्तों क्वेश्चन नंबर तेरहवा है, प्रस्तावना में हम शब्द का अर्थ है। दोस्तों मैं बताना है जो टर्म है वी, इसका दोस्तों क्या मीनिंग है हमारे संविधान में। दोस्तों इसका है हम, यानी भारत की जनता। दोस्तों मैंने कहा हम भारत के लोग, तो दोस्तों यह है कि भारत की जो जनता है वह खुद बोल रही है कि हमने अपने संविधान को खुद को दिया है। तो इस प्रकार दोस्तों इसका आंसर क्या होगा? इसका दोस्तों इसका डी इसका सही आंसर होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान में वयस्क सामाजिक न्याय का उद्देश्य कहाँ है? दोस्तों बताना है कि जो सामाजिक न्याय का उद्देश्य है वह किस आर्टिकल में दिया गया है। दोस्तों जो सोशल जस्टिस है वह प्रियम्बल में निहित है, अर्थात डी इसका सही आंसर होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रस्तावना में निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता बताती है कि किसी को भी एक नागरिक को ही नहीं मानना चाहिए? दोस्तों यह कौन सा शब्द बताता है? दोस्तों यह बताता है फ्रेटर्निटी, अर्थात जो भाईचारा जो भावना है दोस्तों, अर्थात फ्रेटर्निटी है, वह बताती है कि किसी को भी एक नागरिक को हीन नहीं समझना चाहिए और दोस्तों नागरिक को नागरिक को एक दूसरे को। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में भाईचारा शब्द का अर्थ है। दोस्तों बताना कि भाईचारा जो शब्द है उसका क्या अर्थ है। दोस्तों इसका अर्थ क्या है? ब्रदरहुड, ब्रदरहुड अर्थात जो बंधुत्व है दोस्तों, जो भाईचारा है उसका बंधुत्व इसका अर्थ है, अर्थात डी इसका सही आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सत्रहवा है, एक धर्मनिरपेक्ष राज्य वह है जो क्या होगा दोस्तों, जो धर्मनिरपेक्ष राज्य जिसके पास दोस्तों ही नो रिलीजियस, अर्थात he has no religious of its own, अर्थात अपना कोई यदि उसका धर्म नहीं है तो एक धर्मनिरपेक्ष राज्य।